To Learning Way. So guys, इस वीडियो में बात करने वाले हैं भारत की नदियों को लेकर के और इसको हम समझेंगे बहुत ही इंपॉर्टेंट ट्रिक से, ठीक है। और साथ ही साथ इस वीडियो को बहुत ध्यान से देखिएगा क्योंकि इसके लास्ट में मैंने रखे हैं प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस, तो वो भी आप अटेम्प्ट करिएगा और अपना स्कोर जो है वो कमेंट बॉक्स में टेक्स्ट करिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं, देखते हैं यहाँ पे सबसे पहले क्या दिया हुआ है। देखिए, सबसे पहले हम यहाँ पे बात कर लेते हैं अपवाह तंत्र को लेकर के कि अपवाह तंत्र किसे कहते हैं। तो किसी नदी व उसकी सहायक नदियों द्वारा अप्रवाहित क्षेत्र को अपवाह तंत्र कहा जाता है। इसका मतलब सिंपल सा यही है कि अगर मैं नदी तंत्र की व्याख्या करूं तो उसको हम क्या कहेंगे, अपवाह तंत्र कहेंगे। मान लीजिए पानी की कोई एक बड़ी धारा है और वो कई सारी छोटी छोटी धाराओं से मिलकर के बनती है, तो उसको हम क्या बोलते हैं, अपवाह तंत्र बोलते हैं। अब अगर मैं बात कर लेता हूं भारत में अपवाह तंत्र, तो भारत में अपवाह तंत्र भौगोलिक स्वरूप से दो भागों में रखा गया है, एक तो हिमालय नदी वाला पोर्शन और दूसरा प्रायद्वीपीय नदी वाला। अब हिमालय नदी को लेकर के बात करें तो ये आपकी बारहमासी होती हैं और अगर मैं प्रायद्वीपीय नदी को लेकर के बात करूं तो ये आपका होती है मौसमी। <clears throat> इतनी बात क्लियर, आगे समझ लेते हैं। अब देखते हैं इन नदी की प्रणाली। तो देखिए, जैसे कि मैंने बोला, एक तो होती है हिमालय नदी और दूसरी होती है प्रायद्वीपीय नदी। हिमालय नदी के अंदर आपकी तीन नदियां आती हैं, सिंधु, गंगा और ब्रह्मपुत्र, ठीक है ना। अब देखिए इसको कैसे याद करेंगे। हिमा, हिमा जो है ना वो गंगा गई, किसके साथ, साधु के पुत्र के साथ। तो इस तरीके से हम ये याद रख सकते हैं। अगर मैं प्रायद्वीपीय नदी को लेकर के बात करूं तो प्रायद्वीपीय नदी को फर्दर दो पार्ट में डिवाइड कर दिया गया है। एक तो आपका पश्चिमी घाट से निकलने वाली नदियां और दूसरा है विंध्य श्रेणी से। तो यानी कि अगर मैं प्रायद्वीपीय नदी को बोलूं तो मैं कह सकता हूं कि मध्य दक्षिण भारत की जो नदियां हैं उनको बोला जाएगा प्रायद्वीपीय नदी। सिंपल सी बात। अब देखिए पश्चिमी घाट वाली कौन सी चार नदियां हैं, कृष्णा नदी, गोदावरी नदी, कावेरी नदी और पेन्नार नदी। इन चार के बारे में डिस्कस करेंगे। साथ ही साथ ये जो तापी नदी है, महानदी है और नर्मदा नदी है, ये किसकी नदियां हैं, विंध्य श्रेणी की। विंध्य श्रेणी इसका मतलब हो जाएगा विंध्याचल पर्वत, और विंध्याचल पर्वत कहां पे देखने को मिलता है आपको, मध्य प्रदेश में। थोड़ा मैप के माध्यम से भी समझ लेते हैं इसको, तो हमारे लिए चीजें आसान हो जाएंगी। देखिए हिमालय नदी तंत्र तो तीन, क्या, इंडस यानी कि सिंधु, दूसरा हो जाएगा गंगा नदी और तीसरा हो जाएगा ब्रह्मपुत्र। इसी तरीके से प्रायद्वीपीय नदी को लेकर के बात करें तो प्रायद्वीपीय में हमने अभी दो बातें देखी हैं, एक तो हमने देखा है पश्चिमी घाट वाली और दूसरा देखना है विंध्य श्रेणी वाली। यानी कि इसमें जो हम पढ़ेंगे मध्य दक्षिण भारत की जो नदियां होंगी, ये समझ में आ रही बात, तो इनको हम पढ़ने वाले हैं, डिटेल से समझने वाले हैं। तो चलिए अब हम शुरू करते हैं हिमालय नदी से और सबसे पहले देखते हैं सिंधु नदी के बारे में।
सिंधु नदी की अगर मैं बात करूं तो उद्गम स्थल कहां से निकलती भाई? तिब्बत में मानसरोवर झील यानी कैलाश पर्वत से ये निकलती है। अब अगर सिंधु नदी को मैं लेकर के बात करूं तो सिंधु नदी आपको तीन देशों में देखने को मिलती है। सबसे पहली बात भारत, दूसरा चीन और तीसरा पाकिस्तान। अभी हम मैप के थ्रू और चीजें समझेंगे। अब देखते हैं, अगर मैं इसके बात कर लेता हूं संगम स्थल को लेकर के, तो कराची पाकिस्तान के निकट अरब सागर में जाकर के मिल जाती है। अब सिंधु नदी की सहायक नदियां कौन सी हैं, ये हमें बहुत ध्यान रखना है और इससे क्वेश्चन कई बार पूछा जाता है। तो सतलज हो गया, रावी हो गया, व्यास हो गया, चेनब हो गया, झेलम हो गया, सिंगी हो गया, जास्कर होगा, गरवग होगा, चू, श्योक, शिंगार, गिलगित, ये सारी की सारी नदियां जो है वो सिंधु नदी की सहायक नदियां हैं। अब इसमें जो सबसे ज्यादा पूछी जाती हैं वो ये आपका पांच पूछी जाती हैं, सतलज, रावी, व्यास, चेनब और झेलम, ये नदियां पूछी जाती हैं। अब देखिए इसको हम मैप के माध्यम से समझते हैं। तो जैसा कि अभी मैंने बोला कि सिंधु नदी तीन देशों से होकर निकलती है। सबसे पहली बात तो भारत, और दूसरा आपका चीन, और तीसरा आपका पाकिस्तान। तो भाई यहां से देखिए शुरुआत जो इसकी तिब्बत से हो रही है ना मानसरोवर, तो यहां से हो रही है, यानी कि ये तो हो गया चीन वाला पार्ट। अब ये देखिए चीन से निकलते हुए कहां पे जा रही है, लद्दाख वाले एरिया में। तो लद्दाख कहां है, भारत में। उसके बाद देखिए ये कहां पे जा रही है, पाकिस्तान वाले एरिया में जा रही है। तो ये तीन देशों से होकर के निकलती है, मतलब चीन से निकली, भारत का लद्दाख वाला एरिया कवर करा और पाकिस्तान से होते हुए अरब सागर में जाकर के गिरती है। पांच इंपॉर्टेंट नदियां देख ली। साथ ही साथ अगर जब भी बात आती है सिंधु नदी को लेकर के, तो हमें एक सन याद रखना है 1960 का सिंधु जल समझौता। अब इसके अंदर क्या बात कही गई थी, ये भारत और पाकिस्तान के बीच का समझौता था। इसके अंदर कहा गया था कि जो सिंधु नदी है, चेनाब नदी है और झेलम है, इनका नियंत्रण किसके पास रहेगा, पाकिस्तान के पास रहेगा। इसी तरीके से अगर मैं बात करूं व्यास हो गया, रावी हो गया और सतलज, इनका कंट्रोल किसके पास रहेगा, भारत के पास रहेगा। तो इतनी सारी बातें हमें सिंधु नदी से ध्यान रखनी है, ठीक है, कि तिब्बत में मानसरोवर झील से इसका निकलना, कराची पाकिस्तान से होते हुए अरब सागर में गिरना, सहायक नदियां सतलज, रावी, व्यास, चेनाब, झेलम, इतनी तो हमें ये पांच नदियां ध्यान ही रखनी है इसकी। आगे बात कर लेते हैं, अब हम मूव करते हैं गंगा नदी के ऊपर। तो देखिए गंगा नदी के लेकर के बात करें तो भाई उद्गम स्थल केदारनाथ की चोटी के ऊपर से गौमुख नामक स्थान से।
ठीक है ना। और सागर से संगम स्थल, किस सागर में जाकर के, कहां पे जाकर के गिरती है, ये देख लेते हैं। गवालंदो के निकट ब्रह्मपुत्र के साथ मिलकर बंगाल की खाड़ी में मिल जाती है। और इसकी सहायक नदियां कौन सी हैं? तो इसकी सहायक नदियां हैं अलकनंदा, भागीरथ, रामगंगा, यमुना, गोमती, घाघरा, गंडक और कोसी। ये सारी की सारी कौन सी हैं? गंगा नदी की सहायक नदियां हैं। अब यहां से इंपॉर्टेंट बात क्या ध्यान रखनी है, अगर हम गंगा नदी को लेकर के बात करें तो थोड़ा मैप की तरफ चल देते हैं। अब ये देखिए, ये जितना आप पोर्शन देख रहे हैं ना, इस तरीके से जो आ रहा है, यही है आपका गंगा नदी। तो गंगा नदी की बात करें, सिंपल सी बात, भारत में देखने को मिल रही है, तो भारत में कहां से शुरुआत हो रही है इसकी? उत्तराखंड से। उत्तराखंड से ये निकली और उत्तराखंड से कहां पे? उत्तर प्रदेश होते हुए, बिहार होते हुए, पश्चिम बंगाल होते हुए बांग्लादेश में जाकर के निकलती है। अब बांग्लादेश में इसको किस नाम से जाना जाता है, यह क्वेश्चन कई बार पूछा जा चुका है। तो बांग्लादेश में इसको पद्मा के नाम से जाना जाता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं आपको बता रहा हूं, ध्यान रखिएगा, ठीक है। और पश्चिम बंगाल से होते हुए कहां पे गिर जाकर के गिरती है? बंगाल की खाड़ी में। सिंपल सी बात, मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, उत्तराखंड से इसकी शुरुआत होती है केदारनाथ की चोटी के ऊपर में, ठीक है। गौमुख नामक जो स्थान है वहां से ये शुरू होती है और उत्तराखंड से होते हुए उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश से होते हुए ये जाती है बिहार, और बिहार से होते हुए जाती है पश्चिम बंगाल, और पश्चिम बंगाल से होते हुए बांग्लादेश में जाकर के निकलती है। अब बांग्लादेश में इसको पद्मा के नाम से जाना जाता है, यह क्वेश्चन कई बार पूछा जाता है। और उसके बाद जाकर के बंगाल की खाड़ी में जाकर के गिर जाती है। चलिए अब आगे बात कर लेते हैं ब्रह्मपुत्र को लेकर के। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। अगर हम बात कर लेते हैं इसके उद्गम स्थल को लेकर के, तो मानसरोवर झील के निकट चेम यांगडुंग ग्लेशियर से ये निकलती है और सागर से संगम स्थल ग्वालंदो के निकट गंगा नदी में, जैसा कि अभी हमने पहले भी देख लिया है, ठीक है, है ना। ब्रह्मपुत्र और गंगा का मिलन होता है, वो हम देखेंगे अभी कहां पे। सहायक नदी को लेकर के बात करें, दिबांग, लोहित, सुबनसिरी, धनसिरी, कुलसी, मानस, संकोश और धरला, ये क्या है? ब्रह्मपुत्र की सहायक नदियां हैं। इतना आपको ध्यान रखना है। अब हम मूव करते हैं मैप की तरफ और इंपॉर्टेंट फैक्ट्स कवर कर लेते हैं। अब देखिए यहां से इसकी शुरुआत होती है और इस तरीके से आते आते यहां पे जाकर के निकलती है। तो यानी कि अगर मैं बात करूं तो तिब्बत, भारत, बांग्लादेश से होकर के बहती है ब्रह्मपुत्र, है ना। कहां से? तिब्बत, भारत और बांग्लादेश में।
अब तिब्बत में जो आप देखते हैं यरलुंग जंगबो के नाम से इसको जाना जाता है। तिब्बत में यरलुंग जंगबो के नाम से इसको जाना जाता है ब्रह्मपुत्र को, और ब्रह्मपुत्र को बांग्लादेश में जमुना के नाम से जाना जाता है। ये दोनों नाम आपको ध्यान रखने हैं। तिब्बत की बात करें तो यरलुंग जंगबे है ना, और अगर मैं बात कर लूं बांग्लादेश में तो इसको जमुना के नाम से जाना जाता है। अब मिलती कहां पे है इसको लेकर के समझ लें, तो मिलती हमने देखा है कि ये गंगा से जाकर के मिलती है और फिर जाकर के बंगाल की खाड़ी में मिल जाती है। और साथ ही साथ ये विश्व का सबसे बड़ा नदी डेल्टा बनाती है जिसका नाम है सुंदरबन डेल्टा। ठीक है, कौन सी दो नदियां? गंगा और ब्रह्मपुत्र। गंगा और ब्रह्मपुत्र आकर के मिलती हैं और सबसे बड़े डेल्टा यानी कि सुंदरबन का निर्माण करती है। ठीक है ना। चलिए अब हम देख लेते हैं प्रायद्वीपीय नदियां, यानी कि अब हम क्या पढ़ने वाले हैं, अब हम पढ़ने वाले हैं ब्रह्मपुत्र, सिंधु और गंगा की जो सहायक नदियां हैं, इनकी जो महत्वपूर्ण है वो हम यहां पे कवर अप कर लेते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं और देखते रहते हैं। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं सतलज नदी को लेकर के। तो सतलज नदी का जो उद्गम स्थल है वो है मानसरोवर झील के निकट राक्षसताल झील। और कहां से जाकर के किससे संगम होता है, तो कपूरथला के दक्षिण पश्चिम सिरे पर व्यास नदी तथा मिठानकोट के निकट सिंधु नदी में इसका मिलन हो जाता है। सहायक नदी को लेकर के बात करें तो सतलज नदी की भी सहायक नदियां हैं, सिप्ती हो गया, वास्पा हो गया और व्यास। ये क्या है? सतलज नदी की सहायक नदियां हैं। आगे बढ़ते हैं और हम बात कर लेते हैं अब झेलम नदी को लेकर के। तो इसका जो उद्गम स्थल है वो कश्मीर के बेरीनाग झरने से होता है और सागर से संगम स्थल को लेकर के बात करें तो त्रिमु के निकट चेनाब नदी में, और सहायक नदी को लेकर के बात करें तो किशन गंगा हो गया, लिदार हो गया, करवेस हो गया, पूछ हो गया, ये सब क्या है? ये सब झेलम नदी की सहायक नदियां हैं। आगे बात कर लेते हैं, अब हम बात कर लेते हैं चेनाब नदी को लेकर के। और चेनाब नदी का जो उद्गम स्थल है वो है लाहौल में बेरालाचारा दर्रे के विपरीत दिशा में चंद्र प्लस भांगा। ठीक है ना। साथ ही साथ अगर मैं इसके संगम स्थल को लेकर के बात करूं तो त्रिमु के निकट झेलम नदी में। सहायक नदी कौन सी है? रावी है, चंद्रा है और भागा है। ठीक है ना। आगे बात कर लेते हैं, नेक्स्ट है हमारे पास व्यास नदी। अब व्यास नदी को लेकर के बात करें तो इसका जो उद्गम स्थल है वो है रोहतांग दर्रे से, और संगम स्थल जो इसका है वो है हरी के पास सतलज नदी। और सहायक नदी को लेकर के बात करें तो पार्वती हो गया, सैंज हो गया और तीर्थगन हो गया और उहल हो गया। ये सब क्या है? व्यास नदी की सहायक नदियां हैं। अब इसको हम थोड़ा सा जल्दी जल्दी पढ़ते चलेंगे क्योंकि हमने इंपॉर्टेंट ऊपर का कवर कर लिया है, उसके बाद हम क्वेश्चन की तरफ मूव करेंगे।
आगे हम बात कर लेते हैं यमुना नदी को लेकर के। तो यमुना नदी का जो उद्गम स्थल है वो है बंदरपूछ में पश्चिमी ढाल पर स्थित यमुनोत्री हिमोनी से। और संगम स्थल को लेकर के बात करें तो इलाहाबाद में गंगा नदी और सहायक नदी को लेकर के बात करें तो गिरी हो गया, आसाम हो गया, चंबल हो गया, बेतवा हो गया, केन हो गया, टोंस हो गया, ये सब क्या है? यमुना नदी की सहायक नदियां हैं। आगे बढ़ लेते हैं और अब हम बात कर लेते हैं गोमती नदी को लेकर के। तो गोमती नदी का जो उद्गम स्थल है वो उत्तर प्रदेश के पीलीभीत जनपद से होता है और संगम स्थल को लेकर के बात करें तो गाजीपुर के निकट गंगा नदी में। सहायक नदी को लेकर के बात करें तो सई हो गया, जोमकाई हो गया, बनो हो गया, गच्छई हो गया और चूहा हो गया, ये सब क्या है? गोमती नदी की सहायक नदियां हैं। आगे हम बात कर लेते हैं कृष्णा नदी को लेकर के। तो इसका जो उद्गम स्थल है वो है महाबलेश्वर के पास पश्चिमी घाट से और संगम स्थल को लेकर के बात करें तो विजयवाड़ा के निकट बंगाल की खाड़ी में। सहायक नदी को लेकर के बात करें तो ये हो जाएगा कोयना, पंचगंगा और साथ ही साथ अगर हम बात करें तो यहाँ पे घाट प्रभा, माल प्रभा, दूध गंगा, मूसी भीमा व तुंगभद्रा, ये सब क्या है? सहायक नदियां हैं कृष्णा नदी की। आगे हम बात कर लेते हैं कावेरी नदी को लेकर के। अब कावेरी नदी का जो उद्गम स्थल है वो कर्नाटक राज्य में ब्रह्मगिरी की पहाड़ियों में कुर्ग जिले में। संगम स्थल को लेकर के बात करें तो तमिलनाडु में करकोल के ऊपर से बंगाल की खाड़ी में। सहायक नदी को लेकर के बात करें तो शिवनोत्री, भवानी, अमरावती, कामिनी, नोयल, तक्षणतीर्थ, शिमला, हेमवती, हेरोगी और कुरवती, ये सब क्या है? कृष्णा कावेरी नदी की सहायक नदियां हैं। आगे हम बात कर लेते हैं नर्मदा नदी को लेकर के। अब इसका जो उद्गम स्थल है वो है मैकाल पर्वत पर स्थित अमरकंटक चोटी से, है ना। और संगम स्थल को लेकर के बात करें तो भटौंज अरब सागर में। सहायक नदी इसकी देख सकते हैं, बुडनेर हो गया, बंजर हो गया, शर हो गया, तवा हो गया, कुंडी हो गया, शक्कर हो गया, हिरन हो गया, बरना हो गया, तिदेशी हो गया, अर्रा हो गया, देव हो गया, गोई हो गया, नर्मदास हो गया, सोमो देवी हो गया। ये सारी की सारी क्या है? नर्मदा नदी की सहायक नदियां हैं। इसी तरीके से हम आगे बात कर लेते हैं और अब देखते हैं ताप्ती नदी को लेकर के। तो ताप्ती नदी को लेकर के बात करें तो इसका जो उद्गम स्थल है वो है महादेव पहाड़ी के पास बैतूल जिले के मुल्ताई से। और संगम स्थल को लेकर के बात करें तो खंबात की खाड़ी में। सहायक नदी को लेकर के बात करें तो पुड़ोंग, निगो, बोरी, पंजरा तथा अनेर, ये क्या है? ताप्ती नदी की सहायक नदियां हैं, ठीक है ना। अब हम बात कर लेते हैं दामोदर नदी को लेकर के। तो दामोदर नदी का जो उद्गम स्थल है।
वो है आपका छोटा नागपुर के पठार पलामू से। और संगम स्थल को लेकर के बात करें तो पश्चिम बंगाल हुगली नदी में, और सहायक नदी को लेकर के बात करें तो बराकर, कोनार और जुमेनिया, ये क्या है इसकी सहायक नदियां हैं। किसकी? दामोदर नदी की। अब हम बात कर लेते हैं कोसी नदी को लेकर के। तो कोसी नदी का जो उद्गम स्थल है वो प्रवाह के सात धाराओं में से प्रमुख धारा अरुण नाम से माउंट एवरी के पास गोसाई थान चोटी से। संगम स्थल को लेकर के बात करें तो भागलपुर जनपद में कोढ़ागोल के दक्षिण पश्चिम में गंगा नदी में। सहायक नदी को लेकर के बात करें तो सोन कोसी, तामू कोसी, लेछू कोसी और तलखू, दूध कोसी, अरुण, तामूर कोसी, ये सारी की सारी क्या है? कोसी नदी की सहायक नदियां हैं। तो ध्यान रखिएगा इसमें कोसी आ भी रहा है और इस तरीके से हम इसको रिलेट भी कर पाएंगे। आगे हम बात कर लेते हैं चंबल नदी को लेकर के। अब चंबल नदी की बात करें तो इसका जो उद्गम स्थल है वो मध्य प्रदेश के महू के निकट विंध्य पर्वत की जनापाव पहाड़ी से। संगम स्थल को लेकर के बात करें तो इटावा के पास यमुना नदी में। सहायक नदी कौन सी है? काली सिंध, तीस्ता, पार्वती, बनास, नेवाज, क्षिप्रा नदी, दूध नदी, ये सारी की सारी क्या है? चंबल नदी की सहायक नदी है। तो ये तो हो गई बात थ्योरी की। अब आप तैयार हो जाइए टेस्ट के लिए, ठीक है ना। तो गाइज मैंने यहाँ पे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस रखे हैं और ये बताना है आपको कि किसका सही आंसर क्या होगा। शुरू करते हैं और देखते हैं पहला क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन की बात करें कि दामोदर नदी निकलती है, तो दामोदर नदी के बारे में हमने देखा है कि इसका उद्गम स्थल क्या है, तो ये हमें ध्यान रखना है छोटा नागपुर पठार से। यहाँ पे जो आपका सही उत्तर हो जाएगा वो आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा कि जो दामोदर नदी निकलती है वो छोटा नागपुर पठार से निकलती है। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं कि कावेरी नदी का उद्गम स्थल है। कावेरी नदी को लेकर के बात करें तो ब्रह्मगिरी जो है वो इसका उद्गम स्थल है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे हम बात कर लेते हैं कावेरी नदी जल विवाद मुख्यतः किन दो राज्यों के मध्य है, ठीक है। तो जैसा कि हमने देखा था सिंधु नदी के बारे में भारत और पाकिस्तान का समझौता 1960 का, तो इसी तरीके से कावेरी नदी का जो जल विवाद है ये आपको देखने को मिलता है कर्नाटक और तमिलनाडु के बीच में, यानी कि इसका जो सही उत्तर हो जाएगा वो आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा।
आगे बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर फोर को लेकर के कि निम्न में से किस नदी को उसकी पवित्रता के कारण दक्षिण भारत की गंगा कहा जाता है? तो ये कहते हैं किसको? गोदावरी नदी को, यानी कि ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को लेकर के बात कर लेते हैं। पूछा यह गया है कि कृष्णा नदी का उद्गम स्थल किसके समीप है? तो कृष्णा नदी का उद्गम स्थल हमने देखा था महाबलेश्वर, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे बात कर लेते हैं, यहाँ पे पूछा यह गया है कि पंचगंगा तथा दूध गंगा किसकी सहायक नदी है? तो ये भी हमने देखा था जब हमने कृष्णा नदी को लेकर के स्टडी करी थी, है ना। कृष्णा नदी की सहायक नदियां हैं पंचगंगा और दूध गंगा। आगे बात कर लेते हैं, पूछा यह गया है कि प्रायद्वीपी भारत की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? तो सबसे बड़ी नदी है आपका गोदावरी, यानी कि ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। प्रायद्वीपी नदी की सबसे बड़ी नदी गोदावरी नदी है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं, पूछा यह गया है कि वह कौन सी नदी है जिसका उद्गम भारतीय राज्य क्षेत्र में नहीं है? तो इन चारों को लेकर के बात करें तो घाघरा नदी का नहीं है, ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे बात कर लेते हैं, पूछा यह गया है कि गोदावरी नदी कहां से होकर के बहती है? तो गोदावरी नदी आपका महाराष्ट्र व आंध्र प्रदेश से होकर के बहती है, ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। लास्ट क्वेश्चन की बात करें, पूछा यह गया है कि गंगा नदी को बांग्लादेश में किस नाम से जाना जाता है? तो अभी हमने बताया था कि पद्मा के नाम से जाना जाता है, ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। साथ ही साथ कमेंट बॉक्स में यह भी बताइए कि ब्रह्मपुत्र को बांग्लादेश में किस नाम से जाना जाता है और तिब्बत में बांग तिब्बत में ब्रह्मपुत्र को किस नाम से जाना जाता है। ये दोनों आंसर आपको कमेंट बॉक्स में टेक्स्ट करने हैं, ठीक है गाइस। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर करिए और लोगों को शेयर करिए जिससे और लोगों को इसका बेनिफिट मिल सके। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें। So friends, thank you and all the very best for your examination.